नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। जो आज के लिए सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे बड़ी न्यूज थी वो थी एसबीआई के रिजल्ट्स, और रिजल्ट्स आ चुके हैं। शायद आप लोगों ने पढ़ भी लिए हों, देख भी लिए हों, बट समझने में अगर दिक्कत आई है तो इस वीडियो के माध्यम से आपको समझ में आ जाएंगी ए टू जेड चीजें, और अगर आप समझ गए हो तो बहुत अच्छी बात है। शुरू करते हैं बिना किसी देरी के एक एक करके सारी चीजों को कवर करना। पहले मैं आपको नॉर्मली स्टॉक के नंबर बता देता हूं, उसके बाद एक्सपेक्टेशंस बताऊंगा बाजार की, एंड then हम स्टॉक के प्राइस को थोड़ा सा कोशिश करेंगे समझने की कि कैसा जा सकता है। तो कंपनी ने जो रिजल्ट्स पेश करे हैं उसमें आई है हल्की सी गिरावट, ठीक है जी। तो स्टैंड अलोन नेट प्रॉफिट जो कंपनी ने पेश करा है वो 14,200 करोड़ के सामने 9,160 करोड़ पे आया है, यानी प्रॉफिट में तो बड़ी गिरावट आई है। साल दर साल मुनाफा काफी हैवीली टूटा है कंपनी का, ये क्लियरली देखने को मिला है हम सभी को। लेकिन मार्केट्स भी कहीं ना कहीं एक्सपेक्ट कर रहा था कि वाई ओ वाई बेसिस पे प्रॉफिट में गिरावट आ सकती है, एग्जैक्टली आ गई है। रेवेन्यू की बात की जाए तो 1,07,000 करोड़ का रेवेन्यू कंपनी ने क्लॉक करा है 86,600 करोड़ के सामने साल दर साल, तो ठीक है। जीएनपीए यानी कि ग्रॉस नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स जो कंपनी के आए हैं वो 2.55% से बढ़कर 2.42% पे आए हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। जीएनपीए एनएनपीए जितना कम हो उतना अच्छा रहता है एक बैंक के लिए। ये वो पैसा होता है जो बैंक ने एज अ लोन बांटा तो वह वापस नहीं आ रहा, तो जितना कम परसेंट होगा उतना अच्छा है। मतलब लोन ऐसे लोगों को जा रहा है जो वापस पैसा कर रहे हैं, ये वो दर्शाता है। तो बढ़िया है, घटकर आया क्वार्टर ऑन क्वार्टर। एनएनपीए 0.64% के सामने एग्जैक्टली 0.64% पे बना हुआ है, no changes. Provisions for NPA 1800 crore के सामने 1760 करोड़ रह गए हैं, तो अच्छी बात है। Bank says credit growth at 14.38%, तो बहुत अच्छा है, with domestic advance growing by 14.47% YOY basis. Bank further says slippages, slippage ratio for Q3 FY24 increased by 17 basis points year on year basis and stands at 0.58%. अनुमान भी कुछ इसी प्रकार का था। एंड बैंक के फ्लैश, फ्रेश स्लिपेजेस की बात की जाए तो वो 5000 करोड़ के करीब आते हुए दिखे हैं, 3800 करोड़ से बढ़कर, सॉरी 3800 से बढ़कर, चार, 3800 से बढ़कर 5000 करोड़ के करीब आए हैं। तो आप मान के चल लो हल्की सी बढ़ती आई है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा नेगेटिव है, बाकी सब ठीक है। अब आता हूं मैं, ये तो नंबर जो आपने पढ़े होंगे, अब मैं आता हूं एक्स्ट्रा डेटा पे। सबसे पहला डेटा है जीएनपीए का। तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की मानी जाए तो उनकी एक्सपेक्टेशंस जो थी इसके जीएनपीए से वो एग्जैक्टली 2.4 के आसपास की थी, तो ये अनुमान पे खरी, खरी उतरी है bank, no doubt. Fresh slippages की बात की जाए तो अनुमान मोतीलाल ओसवाल के द्वारा 5000 करोड़ का लगाया गया था, एग्जैक्टली 4960 करोड़ पे आया, तो वहां भी खरा उतरा है, कोई दिक्कत नहीं है। प्रॉफिट घटकर आएगा ये सबने माना था और एग्जैक्टली घटकर ही आया है।
तो यहाँ तक कोई इशू नहीं है। अब मैं आपके साथ नेट इंटरेस्ट इनकम जो बैंक के लिए होती है, मतलब एक होता है कि बैंक ने इंटरेस्ट कमाई, फिर अपने डिपॉजिटर्स को दी, अपने खर्चे हटा के जो बीच में बचा वो होता है net interest income. Net word ही आ गया अपने आप में, समझ गए आप। ये बैंक की आई है अड़तीस हजार आठ सौ सोलह करोड़ पे, ये अनुमान था चालीस हजार करोड़ का आने का, तो ये बारह सौ करोड़ कम आया है अनुमान से, ठीक है जी। आगे नेट इंटरेस्ट इनकम मैंने आपको बताया, ये जो है 4.59% ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़कर आया है, अनुमान था कि करीब 5% के समथिंग आ सकता है। Operating profit Q three F Y twenty four के लिए बीस हजार तीन सौ छत्तीस करोड़ का आया है। तो ये पूरे के पूरे नंबर्स थे। अब कैसे हैं ये नंबर्स, मेरी नजरों में ये इनलाइन है, मेरे को कुछ ऐसा नहीं मिला तोड़फोड़ और मेरे को कुछ खराब भी नहीं मिला, तो मैं ये कहूंगा लेट द मार्केट डिसाइड कि इसको ऊपर लेके जाना है या नीचे। लेकिन इतना जरूर है बड़े निवेशकों ने खरीदारी करी है, चाहे कोई भी एनालिस्ट, एनालिस्ट हो, कोई भी ब्रोकरेज हाउस हो, वो बुलिश है। आपने देखा मैथन अलॉय तो ओपन मार्केट में फ्राइडे को 50 करोड़ का खरीद कर गए हैं। तो ये सारी चीजें पॉजिटिव ही दिख रही हैं मेरे को। अगर टेक्निकल चार्ट स्ट्रक्चर देखें हम, 649 की क्लोजिंग है इस स्टॉक की, 660 का हाई है जो फ्राइडे को ही लगा है, तो 52 वीक हाई लाइफ हाई के आसपास ही ट्रेड स्टॉक आपके लिए करता हुआ दिख रहा है। तो निश्चिंत होकर आप यहाँ पे बने रह सकते हैं। और आपके लिए टेक्निकल टर्म्स पे मैं स्टॉप लॉस भी शेयर करूं तो वो 640, 642 के आसपास का निकलेगा और आप उसी के साथ इसको होल्ड कर सकते हैं, कंटिन्यू हायर हाइस की मोमेंटम में है। कोई फ्रेश ब्रेकडाउन आता है नंबर्स में, कोई मार्केट को कोई भी चीज पसंद नहीं आए, गिर जाता है, तो 600 के आसपास अगर आ जाए तो वो इन्वेस्टमेंट के लिए एक अच्छा लेवल भी होगा। बाकी ऐसा कुछ नहीं आया, बहुत कुछ खराब है, बट हाँ ऐसा कुछ ये भी नहीं आया कि कुछ अच्छा है। प्रॉफिट 35% गिरा है और क्वार्टर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे आप शेयर के प्राइस को देखोगे तो वो 23% ऊपर है। प्रॉफिट 35% नीचे है, शेयर 23% ऊपर है। डायरेक्शनल मूव है, एडजस्ट भी हो सकता है, नो डाउट। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए एक डिटेल वीडियो थी, होप आपको सारी चीजें समझ में आई थी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.